Hello everyone, welcome back to Namaste Canada. I am Neeraj. तो आज की जो वीडियो है ये world affairs YouTube channel से है और इसका टाइटल है India's total loan to the world, the amount will surprise you. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है क्योंकि बहुत से लोगों को हमको नहीं पता होगा कि इंडिया जो है वो दुनिया को कितना लोन देता है। तो ये वीडियो से जानेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। तो let's watch this video.
नमस्कार and welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि भारत ने दुनिया को कितने लोन बांटे हैं आज़ादी से लेकर अब तक। रिसेंटली आपने सुना होगा कि सिर्फ इसी साल 2022 में ही इंडिया ने डेवलपमेंटल असिस्टेंस में सॉफ्ट लोन जो श्रीलंका को बांटे हैं ये 3.5 बिलियन डॉलर के हैं। रफली 28,000 करोड़ का अमाउंट है ये जो हमने श्रीलंका को दिया है। बट अगर हम बात करें 1947 से लेकर 2022 तक, तो इंडिया ने डेवलपमेंटल असिस्टेंस में दुनिया में कितना पैसा बांटा है, ये अमाउंट देखकर आप चौंक जाओगे। इस टॉपिक पर रिसेंटली भारत सरकार ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी है। रिपोर्ट का नाम है 75 इयर्स ऑफ डेवलपमेंटल पार्टनरशिप और इस रिपोर्ट में ही बताया गया है कि आज़ादी से लेकर अब तक इंडिया ने टोटल डेवलपमेंटल असिस्टेंस में बांटे हैं 107 बिलियन डॉलर। अब यहां पर आप कहोगे कितना अमाउंट हो गया ये?
Billion dollars
हम यहां पर बात कर रहे हैं 8,50,000 करोड़ से भी ऊपर के अमाउंट की।
बहुत बड़ी अमाउंट है, 107 billion dollars, it's a very very big amount. इतनी तो मुझे लगता है कि इंडिया की किसी टाइम पे जीडीपी ग्रोथ जब है इतनी ग्रोथ भी नहीं हुई होगी जितना अभी टोटल ये एक्यूमुलेटेड है ओवर the years. लेकिन फिर भी किसी समय पे इंडिया जो है वो काफ़ी टफ टाइम पे भी गुजर रहा था। तो उसके बाद जो इकोनॉमिक रिकवरी 90s वगैरह में जो लिबरल पॉलिसीज़ अपनाई गई और उसके बाद जो हमारा सॉफ्टवेयर सेक्टर और बाकी सेक्टर्स ने जो ग्रोथ की है वो कंट्रीब्यूट की है definitely in world level loans में, लेकिन फिर भी 107 billion dollars is a very big amount. Let's continue.
और इंटरेस्टिंग बात देखिए, ऑब्वियसली बात है, ये बात आप खुद ही समझ पाएंगे कि इंडिया ज़्यादा डेवलपमेंटल असिस्टेंस दुनिया को इतनी बांटता था नहीं 2002-2003 तक। उसके बाद देखा कि धीरे धीरे इंडिया ने पहले तो जो अपनी नेबरिंग कंट्रीज हैं नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, इनको असिस्टेंस देनी स्टार्ट करी। उसके बाद तो देखिए ऐसे बड़े बड़े टावर बने हैं। 2014 से लेकर अब 2022 तक इंडिया ने एक मैसिव इंक्रीज किया है डेवलपमेंटल असिस्टेंस में टू फॉरेन कंट्रीज। अगर सिर्फ हम पड़ोस की ही बात करें तो इंडिया के जो सॉफ्ट लोन है नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, श्रीलंका, बाकी सब कंट्रीज को, तो ये 4 गुना बड़े हैं 2014 से लेकर अब तक। तो इस वीडियो में इन डेप्थ हम बात करेंगे कि इंडिया ने किन किन कंट्रीज को लोन दिया है। कई नाम देखकर हो सकता है कि आप चौंक जाओ, और ये लोन इंडिया देता भी क्यों है, what is the point of this. और हाँ, वैसे यहाँ पर मैं ये बता दूं कि जो ये 107 बिलियन डॉलर का अमाउंट है ये सारा लोन नहीं है, इसमें से 30 बिलियन डॉलर के आसपास तो हमने दे दिया पैसा, ग्रांट वापस नहीं
डोनेशंस, ग्रांट्स जैसे अफगानिस्तान में है तो दिया दिया है पैसा इंडिया ने काफ़ी, और वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स भी लगाए हैं, तो वो तो मोस्टली डोनेशंस ही हैं, that's not loan. Let's continue.
वाला। बाकी जो अमाउंट है ये है soft loan, line of credit, जो इंडिया ने बांटा है अफ्रीका, एशिया और दुनिया के बाकी देशों में जहां भी जरूरत पड़ी थी। तो इन डेप्थ इस टॉपिक को डिस्कस करते हैं, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि वैक्सीन मैत्री के अंडर भारत ने किस देश को सबसे ज़्यादा वैक्सीन सप्लाई करी थी? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, मैं चाहता हूं आप सब लोग एक बार कमेंट सेक्शन में अटेम्प्ट करें क्वेश्चन को। सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ये है यहाँ पे आपकी option Nepal, Bhutan, Sri Lanka and Bangladesh. Comment section में सब लोग इसका आंसर करो। ऑलराइट, सो ये है आपके सामने वो रिपोर्ट जिसकी मैं बात कर रहा था, और नीचे आप अगर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा ये मैप। ये मैप बड़ा इंटरेस्टिंग है। इस मैप में बताया गया है कि इन कंट्रीज को इंडिया ने डेवलपमेंट के लिए असिस्टेंस प्रोवाइड करी है। ये सारी दुनिया आप देख रहे हो, अब ऑब्वियसली बात है इसमें जो हाईली डेवलप्ड कंट्रीज है वो तो होंगे नहीं, हम लोग यूएसए को कौन सा पैसा देंगे, तो इसलिए यूएस जो भी सफ़ेद सफ़ेद कंट्रीज आपको दिख रही है ना, जापान हो गया, ऑस्ट्रेलिया है, स्वीडन, यूके वगैरह, इन कंट्रीज को कभी भी हमने असिस्टेंस में, हेल्प में एक पैसा नहीं दिया, जरूरत ही नहीं पड़ेगी इनको। मगर बाकी जो रंग बिरंगे देश आपको दिख रहे हैं इनको इंडिया ने लोन, असिस्टेंस, कुछ ना कुछ पैसा इंडिया ने दे रखा है
रंग बिरंगे देश, ये बहुत इंटरेस्टिंग फ्रेज लगा मुझे, रंग बिरंगे देश।
ओवर the years. अब यहाँ पर आप कहोगे पहली नज़र तो सर मेरी यहाँ पर पड़ी pakistan पे, pakistan यहाँ पे कैसे आ गया, इंडिया ने pakistan को कब असिस्टेंस दे दी? तो देखिए ओवर the years India ने काफ़ी बार pakistan को असिस्टेंस दी है, चाहे फ्लड रिलीफ का मामला हो। ये फॉर एग्जांपल आपके सामने न्यूज़ है 2010 की, इंडिया ने 20 मिलियन डॉलर दिए थे pakistan को। हाँ, 2014 से लेकर अब तक मुझे लगता नहीं है कि कुछ खास इंडिया ने असिस्टेंस दी होगी। यूएन के रूट के थ्रू कुछ दी है तो वो अलग बात है, मगर कोई डायरेक्ट असिस्टेंस इंडिया ने नहीं प्रोवाइड करी पिछले कुछ सालों में। फिर pakistan के साथ आपको दिखेगा अफगानिस्तान, ये लाल हो रखा है। लाल इसलिए हो रखा है क्योंकि जो कंट्रीज लाल आपको दिखेगी ना, पिंक, यहाँ पर ज़्यादा इंडिया ने डेवलपमेंटल असिस्टेंस प्रोवाइड करी है। तो नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार, ये आपको थोड़ा सा दिखेंगे रेड कलर में। अब यहाँ पे आप कहोगे मगर इधर तो रशिया भी है, इंडिया ने रशिया को भी लोन दिए रखा है। तो हाँ बिल्कुल, इंडिया ने दे रखा है $1 बिलियन, मतलब कि 8,000 करोड़ रुपए का कर्ज रशिया को। ये
ये मैंने खबर पहले भी सुनी थी कि फार ईस्ट में जो उनके ऑयल रिजर्व्स हैं या कुछ नेचुरल गैस के या और मिनरल्स के रिजर्व्स हैं, उनको एक्सप्लोर करने के लिए जो इंडिया ने है फंड्स एलोकेट किए हैं रशिया को। ये मैं फॉलो कर रहा था पहले से खबर। This is very interesting, let's continue.
Offer कर रखा है कि रशिया को अगर अपना जो फार ईस्टर्न रीजन है डेवलप करना है तो इंडिया की उधारी के पैसों से ये कर सकते हैं। हाँ, इंडिया ने यहाँ पर यह बोल रखा है कि लाइन ऑफ क्रेडिट में क्या होगा कि $1 बिलियन का जो सामान है रशिया परचेज कर सकता है सिर्फ इंडिया से, और इसकी जो पेमेंट है इकट्ठी करने की आवश्यकता नहीं है, रशिया आराम से 5-10 साल में पेमेंट कर सकता है और इंटरेस्ट रेट भी काफ़ी कम मिलेगा। ग्लोबल जो इंटरेस्ट रेट है उसके मुकाबले इंडिया के सॉफ्ट लोन का इंटरेस्ट रेट काफ़ी कम रहता है। और बिल्कुल यहाँ पर चाइना भी है। एक टाइम पर जब इंडिया चाइना के रिलेशंस अच्छे थे तब इंडिया ने कुछ असिस्टेंस चाइना को भी प्रोवाइड करी थी। नॉर्थ कोरिया भी यहाँ पे आपको मिलेगा, इवन टर्की भी मिलेगा। ऑब्वियसली रिसेंट ईयर्स में कुछ हमने इनको असिस्टेंस भेजी नहीं है, मगर एक टाइम पर इन कंट्रीज़ की भी हेल्प हम कर चुके हैं। इंडिया इतना दानवीर है। अब यहाँ पर आप कहोगे मगर इंडिया को ये सब करने की आवश्यकता भी क्या है, मिलता क्या ये सब करके? अफ्रीका को, इंडिया के आसपास के देशों को हम लोन बांट के क्या प्राप्त करते हैं? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपको अपनी फॉरेन पॉलिसी स्ट्रांग रखनी है, this is very very important. और कई बार तो देखिए इसका बेनिफिट भी होता है। इंडिया ने कई कंट्रीज को दे रखा है डिफेंस लाइन ऑफ क्रेडिट, मतलब कि आप सिर्फ रक्षा क्षेत्र में हमारे दिए गए पैसों का आप यूज कर सकते हैं कुछ उधारी में परचेज करने के लिए, वो भी हमसे। तो इंडिया ने दिया था $100 मिलियन का defence line of credit to Vietnam. Vietnam ने उसके बदले में इंडिया से कोस्ट गार्ड के लिए जो ये शिप्स है ये परचेज करी, तो इससे इंडिया को फायदा हुआ। हमारा पैसा हमारी ही कंपनीज को मिला, मगर इंडिया में बहुत से लोगों को इससे रोजगार मिल गया और हमने कुछ डिफेंस आइटम्स एक्सपोर्ट भी करी। इंडिया वियतनाम के रिलेशंस भी स्ट्रांग हो गए। उसके अलावा कई देश हैं जो आप समझ सकते हैं जिनको अगर हम लाइन ऑफ क्रेडिट ना दें, ये अगले दिन चाइना की गोद में बैठ जाएंगे, उससे एक स्ट्रेटेजिक लॉस इंडिया को हो जाएगा। ये देश नेपाल, मालदीव्स है, भूटान भी आप कह सकते हैं। और वैसे अगर हम बात करें चाइना की, देखिए चाइना बताया जाता है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है वहाँ पे सबसे बड़ा लेंडर है। जी हाँ, China is the largest lender in developing countries. बताया जाता है कि चाइना और चाइना की सरकारी कंपनियों ने टोटल 1.5 ट्रिलियन, जी हाँ trillion, this is a humongous amount. India ने जो लोन बांट रखा है ना उसके कंपैरिजन में ये 18-19 गुना ज़्यादा बड़ा अमाउंट है। तो 1.5 ट्रिलियन डॉलर चाइना ने लोन के रूप में दुनिया भर में जो 150 देश हैं उनको बांट रखे हैं। और इसलिए जो डेवलपिंग वर्ल्ड है, बाकी जो विकसित कंट्रीज हैं जापान, यूएस वगैरह, उनका मैं यहाँ पे डिस्कस नहीं करूंगा क्योंकि वहाँ पे बॉन्ड्स वगैरह वो सब आ जाते हैं, तो उनको अगर हम साइड में रखें तो डेवलपिंग वर्ल्ड में चाइना ने world bank, IMF, OECD countries सबको पीछे छोड़ दिया, पेरिस क्लब वगैरह कोई भी चाइना के सामने नहीं ठहरता। चाइना ने रिकॉर्ड तोड़ रेट पर लोन प्रोवाइड किए हैं दुनिया को। और इसलिए आपने देखा होगा काफ़ी बार ऑफिशियली आर्टिकल में कहा जाता है China has become the developing world's largest creditor. तो इवन दो अगर आप टोटल अमाउंट देखो जो इंडिया ने दे रखा है लोन के रूप में, ये काफ़ी ज़्यादा है, अभी भी बहुत कुछ करने की आवश्यकता है। अभी तो मैं कहूँगा हमने शुरुआत भी नहीं करी। इंडिया को टोटल लाइन ऑफ क्रेडिट मेरे हिसाब से एटलीस्ट करना चाहिए 300-400 बिलियन डॉलर के आसपास।
कुछ चाइना के 1/4 के आसपास तो आए हम, बहुत पीछे अभी के लिए हम। और ये अमाउंट जैसे ही 300 बिलियन के आसपास हो जाएगा ना, मैं आपको ये बता रहा हूँ, इंडिया की यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट भी गारंटी हो जाएगी। याद रखिएगा, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट सीट के लिए इंडिया को जनरल असेंबली में 2/3 बहुमत चाहिए होगी। तो बहुत से देशों का सपोर्ट चाहिए होगा, वो सपोर्ट ऐसे नहीं आने वाला। हर देश बोलेगा कि आप हमको क्या प्रोवाइड करोगे, तो इंडिया उसके रिस्पॉन्स में दे सकता है लाइन ऑफ क्रेडिट। अब यहाँ पर आप कहोगे ठीक है तो दो लाइन ऑफ क्रेडिट, रुक किस बात कह रहे हो, देरी किस बात की है? देरी देखो इस बात की है कि हम लाइन ऑफ क्रेडिट तो दे दे, मगर ये छोटे छोटे जो देश है वो कहेंगे कि इसका करे क्या, आप कुछ इतना मैन्युफैक्चर तो करते नहीं हो, या तो कोई ऐसा लाइन ऑफ क्रेडिट दो कि आप हमको दो उधारी का पैसा और उससे हम चाइना से परचेज कर ले। तो अगर इंडिया का लाइन ऑफ क्रेडिट स्ट्रॉन्ग करना है तो इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग में भी एक जायंट बनना होगा, ताकि दुनिया को ये समझ आ जाए कि अच्छा इंडिया में सब कुछ बनता है, चाहे टीवी हो, कंप्यूटर हो, सेमीकंडक्टर हो, सीमेंट हो, स्टील, सब कुछ इंडिया मैन्युफैक्चर करता है। तो इनका लाइन ऑफ क्रेडिट बहुत ज़्यादा काम का है। $1 बिलियन अगर इंडिया का लाइन ऑफ क्रेडिट मिल गया तो इंडिया की मार्केट से आराम से ये लोग बहुत कुछ परचेज कर सकते हैं और उसकी रीपेमेंट भी आराम आराम से करते रहेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो में आपको इतना समझ में आ चुका होगा कि इंडिया ने अब तक दुनिया को कितना लोन दिया है। रफली आप कह सकते हैं आज के समय जो इंडिया का एक्टिव लोन है ये 30 to 35 billion dollar के आसपास का है। टोटल आज़ादी से लेकर अब तक जो लाइन ऑफ क्रेडिट हम दे चुके हैं, जिनमें से बहुत सारा पैसा वापस भी आ चुका है, ये है करीब 70 बिलियन डॉलर के आसपास। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पर कि वैक्सीन मैत्री के अंडर इंडिया ने सबसे ज्यादा फ्री वैक्सीन किस कंट्री को दी है, तो सही उत्तर यहाँ पे है option D, the country of Bangladesh. यहाँ पर आप देख पाओगे इसी रिपोर्ट में बता रखा है कि बांग्लादेश को टोटल सबसे ज्यादा हमने दी है वैक्सीन आबादी के हिसाब से ऑब्वियसली, तो Bangladesh was the largest recipient under vaccine Maitri. और आज आखिरी दिन है, आज आखिरी दिन है unacademy की सेल का, जो 20% की सेल चल रही है ना अभी सारे कोर्सेज पर, आज रात को 12 बजे खत्म हो जाएगी। तो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, SSC, bank, IIT, JEE, upsc, 20% discount के साथ आप कोर्स परचेज कर सकते हैं। सिंपली करो लिंक पे यहाँ पर क्लिक। अब फॉर एग्जांपल upsc का कोर्स परचेज करना है आपको, यहाँ पे आप जाओगे और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो PD10 और प्राइसेस गिरना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे। जो 36 महीने का कोर्स है ये आपको बहुत ज़्यादा कम प्राइस में मिलेगा सिर्फ आज रात 12 बजे तक। तो अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास अभी टाइम है 2-3 साल का, आप 36 मंथ का जो कोर्स है ये परचेज कर सकते हैं for proper preparation of the upsc examination. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.
तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो थी। मुझे नहीं मालूम था कि इंडिया ने जो आज़ादी के बाद अब तक जो है 107 बिलियन डॉलर्स का जो लाइन ऑफ क्रेडिट या लोन या डोनेशंस जो है वो पूरे वर्ल्ड को दी हुई हैं। और अभी जो एक्टिव लोन्स हैं वो 35 के अराउंड, 35 बिलियन डॉलर्स के अराउंड है, जो कि बहुत बड़ी अमाउंट है इंडिया जैसे कंट्री के लिए। हम सबको पता है कि इंडिया 80s से पहले या 80s में भी इंडिया की इकोनॉमिक कंडीशन जो है वो कितनी डिफ़िकल्ट थी, और उसके बाद जो इंडस्ट्रीज़ का बूम तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन थोड़ा सा चलन शुरू हुआ जिसके थ्रू इन्फोसिस और बाकी बड़ी बड़ी IT industries जो है, टेक महिंद्रा, ये वो सारी आई और लोगों को जॉब्स भी मिली, जीडीपी ग्रोथ हुई और उसके बाद इंडिया ने जो है वो पैसा बांटना शुरू किया। तो ये तो एक छोटी सी सक्सेस स्टोरी है और I think India has long way to go इसी पाथ के ऊपर आगे चलते रहने के लिए। और मैं ये सारी स्टोरी सुनने के टाइम मेरे दिमाग में ये चल रहा था कि ये सब मतलब हर बंदे के एफर्ट के थ्रू होता है। ऐसा नहीं है कि इंडियन गवर्नमेंट ने कहीं से हवा से पैसा जनरेट कर लिया और डोनेट कर दिया है। आप सब लोग, जो हम लोग सारे काम करते हैं, चाहे फॉरेन में बैठे जो इंडियंस हैं वो रेमिटेंसेस भेजें, चाहे वहाँ पे बैठे इंडियंस जो इंडिया में बैठे हैं वो काम करें, कोई भी जॉब करते हैं उसमें से टैक्स पे करते हैं या और कई चीज़ें जो है वो गवर्नमेंट को पे करते हैं किसी किसी तरीके से, तो वो जो पैसा जनरेट होता है या जो एक्सपोर्टर्स हैं, बिजनेसमैन हैं या जो भी जिस भी तरीके से जिस भी फील्ड में काम कर रहा है, वो जो पैसा जनरेट होता है गवर्नमेंट के पास एंड ऑफ the day वही पैसा जो है वो गवर्नमेंट आगे दूसरे कंट्रीज़ को आइदर इन डोनेशंस और लाइन ऑफ क्रेडिट्स या और किसी भी माध्यम से जो है वो दे पाती है। तो मेरे दिमाग में वो सारा चल रहा था कि कैसे हम सब लोग जो है वो इसमें कंट्रीब्यूट करते हैं और पार्टिसिपेट करते हैं इतनी बड़ी एक्सरसाइज में। So this is very fascinating to understand. और उसके बाद जो जो कंट्रीज़ को लाइन ऑफ क्रेडिट दिया, मुझे नहीं मालूम था कि वो मैप के ऊपर इतने बड़े लगते हैं। तो ऑब्वियसली कुछ कंट्रीज़ जो हैं वो वाइट थे, जैसे अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, यूके, कुछ यूरोपियन कंट्रीज़, लेकिन बाकी सारे कंट्रीज़ के ऊपर इंडिया जो है वो चाहे थोड़ी सी ही लेकिन कुछ इन्फ्लुएंस जो है वो एक्सरसाइज कर पा रहा है इन लाइन ऑफ क्रेडिट्स के ज़रिए। और जैसा कि हमने इस वीडियो में भी देखा है कि बेनिफिट क्या होता है लाइन ऑफ क्रेडिट देने का, तो बेनिफिट तो लेवरेज ही है कि आप जो है वो किसी को पैसा देते हैं तो आपके पास उसकी लीवरेज आ जाती है कि you bargain कि आप मुझे यूएन में मेरे फेवर में वोट कीजिए अगर परमानेंट सिक्योरिटी सीट की बात होती है, या और भी कई मुद्दे जो इंडिया के हैं वर्ल्ड ट्रेड में या किसी भी और फील्ड में जो इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया को सॉल्व करने हैं, तो उसमें जो है वो इंडिया को काफ़ी लेवरेज मिल जाएगी इस चीज़ से। और ऑब्वियसली चाइना को तो काउंटर करने के लिए ये है ही, लेकिन चाइना के मुकाबले इंडिया की अभी लाइन ऑफ क्रेडिट्स जो हैं वो बहुत स्मॉल हैं। और जैसा कि इन्होंने भी पॉइंट आउट किया कि इसको एटलीस्ट 1/4 तो करना चाहिए, इसको और इंक्रीज़ करना चाहिए। और उसके लिए आपने देखा कि जीडीपी बढ़नी चाहिए इंडिया की। जितना ज़्यादा इंडिया प्रोड्यूस करेगा, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में हो, चाहे और भी कई सर्विस सेक्टर्स में हो, किसी भी सेक्टर में हो, उतना ज़्यादा जो है वो गवर्नमेंट के पास पैसा होगा और उसी तरीके से जो है आगे चीज़ें चलेंगी फिर। और इसीलिए इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का भी हाईलाइट किया कि इंडिया अगर किसी को लाइन ऑफ क्रेडिट देता है तो ऑब्वियसली वो लाइन ऑफ क्रेडिट से करेंगे क्या आगे, उनको आगे उसको यूज़ करना है, let's say infrastructure build करना है या कुछ और बनाना है या अपनी IT industry को बूस्ट देना है, तो उसके लिए जो कंपोनेंट्स चाहिए उस ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए, तो वो फिर वो वाला कंट्री जिसको लाइन ऑफ क्रेडिट दिया गया है वो कहाँ से खरीदेगा? वो चाइना में जाएगा, तो इंडिया का पैसा इनडायरेक्टली चाइना में जाएगा। तो इंडिया को अपना मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और बाकी जो चीज़ें हैं वो भी स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेंगी ताकि जो वियतनाम वाली एग्जांपल है उसको रेप्लिकेट किया जाए ताकि इंडिया का पैसा जो है इंडियन कंपनीज़ के पास ही वापस आए और जो दूसरे जिनको लाइन ऑफ क्रेडिट दिया गया है वो भी अच्छे प्रोडक्ट्स जो हैं वो इंडिया में बने हुए खरीद पाएँ। तो ये सारा एक साइकिल है जिस साइकिल सुन के मुझे तो बहुत मज़ा आया, मुझे आपका नहीं पता, अगर आपको भी अच्छा लगा, आपको ये जानकारी मज़ेदार लगी तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपके क्या विचार हैं इसके बारे में। और आपकी कोई और भी फरमाइश है, कोई वीडियो आप मेरे साथ बैठ के देखना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप अपनी फरमाइश जो है वो बता सकते हैं। अगर आपको मेरे विचार अच्छे लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट ज़रूर कीजिए। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से भी हमें चैनल को सब्सक्राइब करवाइए ताकि हमारी यूट्यूब फैमिली जो है और बढ़ सके और हम इसी तरीके से जो इंटरेस्टिंग व्यू पॉइंट्स हैं उनको सुन सकें। और अगर आपको रुचिका को देखना है और हमारी वैसे लाइफ को देखना है तो हमारा वीलॉगिंग चैनल भी है, वहाँ पर भी जाके आप हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपने सजेशंस जो है वो ड्रॉप कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हम आपके साथ मिलकर ग्रो करेंगे। तो let's keep in touch. हम मिलेंगे आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay healthy, bye bye.